एमदबाद के बाद अब रुख करते हैं दिल्ली का और आपको लेकर चलते हैं दिल्ली के जवाहर लाल नहरू स्टेडियम में हो रहे नौथ इस्ट महोटसव में कोरोना की वज़े से इसका दो साल बाद आयोजन हो रहा है चार दिनों तक चलने वाले इस महोटसव में नौथ इस्ट स्टेट के रंग देखने को मिल रहे हैं हमारी संबादाता तेश्री पुरंदरे ने इस महोटसव का जाइजा लिया है दिल्ली के नहरू स्टेडियम में नौथ इस्ट फेस्टिवल का आयोजन किया गया है इस नौथ इस्ट फेस्टिवल में नौथ इस्ट के तमाम राज अपनी कला, संस्कृती और पारंपरिक वेजबूशाओं का प्रदर्शन कर रहे है खास बात यह है कि जो नौथ इस्ट के स्टेड्स होते हैं, उनकी जो पोशा के होती है, वो अपने आप में ही बहुत कुछ कहती है और इसी तरह से मेरी एक स्टॉल पर मौजूद की है, यह बरनाली पाठा का है जो आसाम से आई हुई है और इनके पास तमाम तरह की वैराइटीज है, चाहिए वो साडियों की हो, सूट्स की हो, या फिर चुनरी की हो, आपका आसाम से आई है है, यह बताइए कि यहाँ पर सबसे जो यूनीक चीज है, इस वक्त वो क्या है यूनीक से अभी, यहाँ पर सारी है मेरा, सिल्का है यह, मलवरी सिल्का, और कौतन का सारी भी है, और हम लोग आसाम का जो ट्रेडिशनल ड्रेस है, मैकला चादर वो भी है, यह राल करकी जो सारी है, इसकी खास बात क्या है, यह क्या रिंजे इसकी और किस चीज की है, यह 10 बॉटल होल्डर है, बॉटल डाल के हम ले जा सकते हैं, यह जो है ना, इसको काउना वोलते हैं, इससे हम लोग पर्स बना सकते हैं, इससे हम लोग कुछ भी बॉटल होल्डर बना सकते हैं, बॉटल का, वो जो आप बता रहते हैं, जो रूट से बना है, वो क्या था? यह ज उसके भी फेस जो होते हैं वो भी हम बना सकते हैं। तो देखिए कला सिर्फ एक कला कार के लिए ही नहीं बलकि कला उस राज्य के लिए उक्षेत्र के लिए भी पहचान का एक जरिया है जहां से वो उभर कर और निखर कर सामने आती है। वीडियो जेनलिस्ट मदन की साथ दिल्ली से गुड नियू सुड़े के लिए तेचरी पुरंदरें